अरेक दिन तीब्रतर दर्मा कुरोना संक्रमाट बढ़ाई अरेक दिन तर्माट बढ़ाई अरेक दिन तर्माट बढ़ाई अरेक दिन तर्माट बढ़ाई अरेक दहाले दिये राजिनामा अरेक दिन तर्माट बढ़ाई निशन तान पन समंधी सवी बचार, होप फर्टिलिटी एंड डाइग्नोस्टिक सेंटर, बबर महल कारफांडू निशन पन समंधी सवी बचार, होप फर्टिलिटी एंड डाइग्नोस्टिक सेंटर, बबर महल कारफांडू निशन पन समंधी सवी बचार, होप फर्टिलिटी एंड डाइग्नोस्टिक सेंटर, बबर महल कारफांडू निशन पन समंधी सवी बचार, होप फर्टिलिटी एंड डाइग्नोस्टिक सेंटर, बबर महल कारफांडू उपत्यकामा कोबिड का सबय बंदा बड़ी, अर्थात 5310 सक्रिय संक्रमी छन। मंगलबार मात्र उपत्यकामा 1266 नय संक्रमी ठपियेका थे। यसे गरी उपत्यका पचे सबय बंदा बड़ी, कास्कीमा 480 सक्रिय संक्रमी छन। सुन्चरीमा सक्रिय संक्रमी तको संख्या 310 छ। कैलालीमा 279 र बांकेमा 238 सक्रिय संक्रमी छन। अहिले मुस्तांग र मोगोमा बने एक जानापनी सक्रिय संक्रमी छन। यसे गरी प्रदेश का त्रूप मा एरदा प्रदेश एक मा 870, प्रदेश दुईमा 506, बागमतीमा 5921, गंडकीमा 870, लुम्मिनीमा 579, कर्णालीमा 117, र सुदुर पस्तिम प्रदेशमा 527 आना सक्रिय संक्रमी छन। उमिक्रोन बेरियंट को प्रभा बढ़ना थाले संगाई सक्रिय संक्रमीत को संख्या बढ़ना थालेको र तेस्ट्र लहर सुरू बई सक्केको बिग्य बताउं शन। अहिले अस्पताल अरुका ICU र वेंटिलेटर मा बिरामी अरुको चाप न रहे पनी अगिल्लो अप्ताको तुला नामा केही बढ़ना थालेको छ। उमिक्रन बेरेंट बड़ संक्रमीत एक जानाले पनी धेरेला संक्रमड गराउं न सक्ने बढ़काले र 95-22 संक्रमीत रहेको अहिलेको अवस्तामा समय मैं सचतन अपनाउं न शक्किये संक्रमड ले बढ़ावरूपली न सक्ने देखिये कोछ। कांथिपूर समाचार कलागे क्रिपाल गोतम कार्फंडो। कांथिपूर समेट न गरनापने कोछ। कोरोना बिर्दो को खोब अवियान संचालान भायको करेब एक बर्स पुग्न लागदा सम्मा पनी कुल जनसंख्या को 37 प्रतिशतले मातरे पूर्ण मातरा खोब पायका छान। संचालेद खोब अवियान प्रभापकारी बनावन रा नागरेक को घरदयलो मा सरकार पुग्न सकेको छाईन। तरा सार्वजनेक सेवाल दिन खोब लगायको काड अनि वार्य गरने तयारी सरकार को छाई। यसले नागरेक चेपुआ मा परेका छान। करीब 3 करोड जन्संख्यामा 37 प्रतिशतले मात्रई कोरोना बिरुद्ध कोब पूर्ण मात्रा र करीब 50 प्रतिशतले एक मात्रा खोब लगायका छन। खोब नभायर अईले लगाउन नपायका भने होई नन। सरकार संग एक करोड सत्ताइस लाख अंठानवी हजार मात्रा खोब इस्टोर माछा। साथाई थप खोब आउने क्रम माछा। तरह खोब अभियान प्रभावकारी गरना नसक्दा अजई लाखों बेक्तिले पायका छैन। सरकार ले एक बर्च अगी माग 14 गते देखी। प्राथमिक्ता का आधार मा सिमित केंद्र मार्फत खोब अभियान संचालन गर्दे आयको थियो। अहिले सब इस्थानी ए तहमा अभियान चली रहेको भाई पनी खोब लगाउन धेरे मानिस आउने गरेका छैन। सरकार ले तेसला केंद्र मार्फत खोब अभियान संचालन गर्दे आयको थियो। सरकार ले उच्छा इस्तरे देखी सुछमा इस्तरे सम्मा को कारियोजिना बनारे कामब गर्दे चान। स्थानी ए तहको शक्रियेता अभाबले एका तीर चाहर पनी नागरिकले खोब लगाउन पाय का छैनन। और को तीरोग खोब लगायको काड़ बिना सारुजनिक सेवा लिना नपाउने व्यवस्ताले दोहरो मारमा पढ़ने इस्पस्ट छा जवनुन यो रेगुलेशन अल्ला चाईं इंप्लिकेशन गुनु रामर देखिन चा तरा अले हमरोद देश अर्को जुन अले इस्टिती एर्दाखेरी तियो चाई तिती नियाय संगा जस्तो मले लाग दाई पहुचका आधार मा भित्र भित्रई बुस्टर डोज खोप लाई समेत पईलो मात्रा भंदई लगाय काले पनी एक मात्रा लगाउने को संख्या बड़ेको छा एका तिरा खोप थनकी रा बिग्रने जोखीम हुनू रो अरका तिरा खोप लगाउने न पायरा बड़ेको जोखीम तर्फ सरकार ले थप सक्रियता देखाउना आविशेक छा कांतिपूर्श समातर का लागी कैमेरा मा विकास जोसी का साथ सुबिंद्र स्ट्रेश्ट काश्मन्डव महारत मा कोरोना संक्रमन तीब्र वहाई पेशे घर फरकाने नेपाली कु नाकामा लरको छा स्वास्थे जाज का कम्मा संक्रमन पूष्टी हुने लाई ब्यवस्थापन समेथ हुना सक्ति को छाईना फितलो परिक्षन तर्फा होल्डिंग र क्वारेंटीन ब्यवस्थापन नभाई के कारण कोरोना फ्वेलीने क्रम पनी तिब्र बने को छा कोई दिलाई जस्तेई तारबारले घेरेरा राखियेका तनौका ईयुगालाई प्ररीले 24 गंटा पहरा दी रहे कोछ भारत बाट बेले या नाका उदेई करफर्कीना लागे का इनको एंडिजेन परिच्वन का क्रम मा पोजीटिव देखिये पोछी एशेरी राखियेको हो खाने पानी को सुभीदा समेथ नभाई को ठाउमा उनी सई तीन जनालाई राखियेको शा उनी संगेका पच्पन जना संक्रम मढ पुष्टि भयेका आरू बने गाडी रिजब गरेरा गन्त अब्वे तर्फ लागे बेले याको यो अवस्ताले पारत बाट गरा फर्केका आरू को स्वास्थ्य परिच्छन रा अवस्तालाई दर्शाँ छे अज नगरपाली काले राहेको एल्डेक्स माई रहेका स्वास्थ कर्मी माँ संक्रमर पुष्टि भयेपोची स्वास्थ्य परिच्छन प्रभावकारी भयेको छे सोर गंडा खुलने नाका मां दुई जना स्वास्था कर मिले मातरे स्वास्था जांच गरी रहेका छन। उता जमुना नाका को एल्डेक्स मां कर रत तीन जना स्वास्था कर मिलाई कोरोना संक्रमट बहे पुछी भारत बाट फरकी नेको स्वास्थ्य परिशर्ण मा समस्य बहे गोचा सबी जसु नाका मा स्वास्थ्य परिशर्ण का लागी जन सक्ति अबावशा संक्रमट देखी एका कु बिवस्तापन पनी बेली या बंदा फरक छे न पच्छी मी नाकाहरु बाट मात्रेज दोयनिक 2000 बंदा बोडी नेपाली सोधेश फरकी रहे काचान जन सक्ति थब ने ओ बंदा थब नाका लागी चाहे मली अस्तिने देरी जाओं मा कुड़ागर रहे गुराओ अब आईल समा अरु रेक्रस भायको अरु ठाउँ गाट जन सक्ति आगो छाई ना उने संबावना बड़े कुछा कांतिपूर समचर का लागी कोई लाली वाटो टेक्राज जोशी का साथ भुगन पंदे बेले नाका रुपंदे अब जनता को आवाज हमिले सीमा च्षेत्रहर मा सुधे का छोँ सरकार ले सीमा नाका मा स्वास्थे परिछन का लागी परियाप्त जन सक्ति राकना किना ना सक्के को हला जनता को आवाज निशनतान पन्समंधी सवेवचार होप Fertility and Diagnostic Center बबर महल कारफांडू सरकार प्राथी सरकार बीज को समना इता समंधर मuld ऱवाज को करांडे संस्क्ति प्रस्थी इव घंदे अची परिचान पराथी सिक्सारकार इस थानने ताको जुन सरकार साथOn जाकनेट महां को अला कोसित आत है कि अधिक सफ़ास्टे मेट जी निदु ich पुछिवा नेगटिब दिखायर पनिया कोज मेरे राद रूपर भागा को चो लागे। इसतनी सर्कार देखिलिए रहा संग परदेश सब़ाइको द्याना अली कम गाको सेवकर्मी होला अली बड़ राह दिया वेशना आरूंते। सर्कार दे जुनरूप मां चासो दिनू पदने थे तो रूप मां दीरा अचाई। पशे मेले मतो माई मुद्धा कमजोर बनावना खोजियेको तहई न भन्ने आसंका उपजियेका सन। तर सरकारी वकिलको कारलोयको बुझाई मां अईलेको श्तितिमां मुद्धा अगी बड़ाई जितने कुने आधार शाई न। तेसो भई प्रहरीले प्रमार पुगने आधार जोटावला त्यो काम करीले सम्ममा होला। ललिता निवासको सरकारी जग्गा हडपन किर्ते गर्ने हरू 360 जना विरुद्ध, CIV ले तिन बर्ष लगायर तायर पारको पर्तिवेदन का प्रमार लाई सरकारी ओकिलको कार्यालोयले कमजोर भनी दियो। स्रोत का अनुसार कटिपे बेक्तिला किटान नहीं न गरेको, बिदी विज्यान पर्योकसाला माट परिच्छन समेत गर्नुपर ने देखियेको जस्ता विश्येमा परमार नपुगेको ओकिलको कार्यालोयको ठहर छो। अहिले काई स्तितिमा मुद्दा अगी बडाये, जितने आदार न देखिये पछी, थब परमार जुटाउना अनुसांदान फाइल, CIV लाए फरकाई एको हो। सरकारी ओकिलको कार्यालायले अनुसांदान का क्रम मा राखियेका अरु कतिपे तथे माधी पनी प्रस्ण उठाएको छ। तर प्रहरी लेबने अनुसांदान गर्दाने कुने कसर नराखियेको भनेको थियो। पाँच पूरुवा सचिप सइत एती धरे बेक्तिलाई किर्तेमा मुद्दा चलावन परने प्रहरी को अनुसांदान कीने कमजोर देखियो ता। अब थप प्रमार जुटाउनों CIV लाएक कती सहाच्छा। ललता निवास वित्रको एक से 43 रुपनी भन्दा बड़ी जगा हिना बिना करदा। किर्ते परकरणमा मुची एको भन्दै तियर अर्व 26 करोड रुपयां बिगो साइत कहिद र जरीमाना पनी मागदाबी गरियेको थियो। अब थब परमार जुटाउनों CIV ले गरने अनुसंदान र तेसका लागी लागने समयले गंबेर परकर्कर्तिको यो मुद्दा को छिनो फानों कहीले र कसरी उन्चाबने तय गरने देखिन छौ। कांति पर समचार का लागी क्यामरामा बिनोत कोजुका साथ तिपका काचार्यों काठपांड़। कांति पर समयले गंबेर परकर्कर्तिको फानों कहीले गंबेर परकर्कर्तिकों फानों काचार्यों काठपांड़। कांति पर समयले गंबेर परकर्कर्तिकों फानों काठपांड़। सरकार्ले अहले सम्मा चासों देखायको छैनां। चुनाप का लागी 90 दिन को समय चाइने भने को छ, तरा अईले सम्मा चुनाप का बारे मां चल्फल भायको छाइना। चुनाप का बारे मां चुनाप का बारे मां चल्फल भायको छ, तरा अईले सम्मा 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 सविधान अनुसार इसथाणी ततको चुनाप गर्णे हो भने आगामी कात्तिक सम्मा समय श, अईनको वेवस्ता अनुसार वैशाक में चुनाप गरने हो भने, तराईको आर जिल्लामा इस्तानिये ताका पदादीकारीले पुरा कारेकाल काम गरना पाउने सैनन किना भने, सम्मिदानले किटानी का साथ इस्तानिये ताका पदादीकारीको कारे अबदी पांच बर खत्री का साथ बावुराम तिमिलसीना काटफांडाव। खत्री का साथ बाव। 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 अर्थर अभिकास दग्मा कारेरत शत्री जना कर्मचारी को दाइत्तो कसरी निर्भाहा गर्ने बन्ने चिन्ता उनलाई छ। पालपामा जस्ताई संख्वा सवामा पनी 2500 बन्दा बड़ी घरेले उद्दोगी छन। रईथाने कच्चा पदार्थमा आदारित बस्तु उत्पादन गरेर देश का पर्मक सहर मा उत्पादन पुर्यावन सकेका साना उद्दोगी पुनक कुरोना मा हमारीले समस्या पार्ने ओकी बन्ने चिन्ता मा छन। कामगरी खानुपने मांचे थोरे लगानी थोरे पुजी बड़ आमले ये शरी कामगरी खायका छुम। रामले गरीको बेवसा आलाई फेरी बाईर फेर लाना का लागी और आमले शिक्ना आउने विद्दया भेलका लागी निटे गार ओने बगाछा। नेपाल गरेली तो था साना उद्दग माहासं का अनुशार कोरोना माहामारी पछी 2,64,000 उद्दग मत दे करीब 50,000 ले मात्र नवी करण गरेका छन। तेती मात्र नभायर संचालन खर्चने नभायर आदा बंदा बड़ी उद्दगत अजही चले का छाईनान। कुल ग्रास्त उद्दग को इस्चा करीब साथ फर्तिशाच्छा। तेसमा पनी गरेल उद्दग को योगदान 93 परतिशाच्छा। 26,000,000 पंदा बड़ीलाई रोजगारी दियेका साना तथा मजोला उद्दगत को मनवल गिर्दो छा। इसता उद्दगत को सम्रत्छेण मा राज्जी को बरपर्द नितीर धाड़स आवस्षेक्छा। जग्गा प्रकराण मा प्रहरीले गरेको अनुसंधान प्रतिवेदन सरकारी वक्याद को कार्यारे लेकिना फरकाई दियेको होला। ए दवाब को प्रभाब पे अनुसंधान अपूर भाईर रसी और व्युक्तत जगवने नियत। जणमत को अन्तिम प्रेडाम यस्ता छा ए दवाब को प्रभाब मां 31% में अनुसंधान अपूर भाईरा मां 15% रसी और व्युक्तत जगवने नियत मां 29% मां प्रभाई गुछा। अब आज अको प्राश्ना। जणमत गरेलू तथा साना उद्योग लाई प्रोचाहन गर्नक्य गर्नों परला। ए साना उद्योग मैत्री निती वी कोरोना प्रभाबित लाई राहत रसी उपयोग मां प्राथमेक्ता। जणमत कोंतिम परेडाम। भुली सांचा अर्ट बजेक कांतिपूर समाशार्वर प्रसाराण गर्ने सुंख्रिपया निव्स निउज स्पेस ए बी वा सी टाइप गरी तीन चार सुन्ने सुन्ने एक माय समेज गरी आफ्टो मत व्याक्त करनों होला। तरलता अभाव को अस्तिति गोहिरेंदे जादा अर्था तंत्र मानाई संकतल्याओने देखिये को सा। कांतिपूर अंतर क्रियामाद जानकार हरूले तरलता अभाव का कारण ऐले उत्पादन मुलक उध्योग मा होने लगानी समित प्रभावित होने बताया का सान। तरलता अभाव का कारण सरकार को राजसुमा मात्रईन भायर आयात ब्यापार समित प्रभावित होने जानकार हरू को भनाई सा। महामारी अगी के अवर्ष्थामा और्थ तंत्र फर्कन खोजदई करता निक्षेपको तुलनामा करजा को भारी ब्रेद्धी भायको सर। करजा प्रभाव बड़ी रहता तिसका लागी आवशेक स्रोद पेवर्ष्थापन मा बैंक हरू सुके का सन। ये सरी तरलता अभाव होनुमा राष्टा बैंक स्वाइद का बैंक हरू रा आफू हरू पर ये दोसी रहायको उद्ध्योगी हरूले सुईकार करे का सन। तरलता अभाव हटाउन सरकाले पूजी गत खर्चा बड़ाउने विदेश सी दाता बाट रेन ल्याउने संगेई नेजी छोत्रलाई पानी विदेश बाट रेन ल्याउने बाटो खुला गरनू परने जानकार हरूले बताया का सन। साथ है लामो समय को निक्षेब तानने गरी राष्टा बैंक ले नया अउजार हरूको समेत बिकास करनू परने उन्ही हरूको भनाई छा। सहरी विखास मंत्रा लेरे कारफंड उपतेका का चार्ठाव मा बनाउने भनियका स्मार्ट सेटिको मोडालिटी आगामी मैना भित्रै तोय हुने बताया कोशा। सहरी विखास मंत्रे सहित प्रदेश सर्कार का प्रत्रिदी रस्थान ये तोहका प्रमुक सम्मेलित सोरा सदश्य भावतिक परवाधार विखास समेती को बैठकले बिविन्न मोडालिटी का बारेमा प्रारम्बिक सल्फल गरी सके गोशा। माको पहलो साथा पुना बस्थे सर्व पक्षिय बैठकले मोडालिटी टुंगो लगाउने सहरी विखास मंत्री राम कुमारी जाक्रेले बताया। रोकेको जग्गा मधे 56,000 रोपनी मा लान्ड पुलिंग मार्फत स्मार्ट सिटी बनाउन सकीने प्रस्ताव प्राविदे खरूले गरे का सन। लान्पुलिंग मार्दें बाट नया सहर बनाउनी बनने कंसेप्ट सही चाई त्यो उपता का प्राविदी करनले जग्गा चा रोकेर राहा थे। तेसको कती पैठाव मा कित्ता कार्चाई गर्ने समती बिन देग गराचा तेसक बाँ एक लाख रोपनी जग्गा करीब होल गरेगो मा चपननाजार रोपनी मा अईले पिनी लान्पुलिंग गर्न सकीन चा बनने अध्यान छा तेसको आधार मा आमीले अरको निनाई युट जो ता एजेंडार एक्स्प्लोर मा ते गरिं फेरी यो हाई लेबल को कमीटी जा तेसलिग गर्साने डिपी आर को प्रारंबिक मस्युदा तायर भाय पनी कुन मोडल मा काम अगारी बडावने भन्ने बारे सहरी विकास मत्वाले निड़ाय मा पगेको छाई ना अमेरिका कोरिया रचेन का चोवटा नीजी कमपनी ले स्मार्ट सेटी मा लोगानी करना चासो देखाया का थिये तर सरकाले कुने प्रतिक्रिया दिये को छाई ना डिपियार को प्रारंबिक मसुदा मा भोक्तपुर को तेल कोरतेखी कारफंडो को मुलपानी भोक्तपुर के बाल कोरतेखी गुंडू ललितपुर को भैसे पाटी खोकना बुगमती र कारफंडो को बाला जु बाई पास देखी कावरेश्थली टोखालाई स्मार्ट सेटी प्रधानमंत्री T20 राष्ट्रिय क्रिकेट प्रतियो गीतामा लगातार दोसरो जीत हात पारे का सन। प्रतियो गीतामा लगातार दोसरो जीत हात पारे का सन। प्रतियो गीतामा लगातार दोसरो जीत हात पारे का सन। प्रधानमंत्री कप अंतर गतने मुलपानी मा भयको खेल मा कर्णाली प्रतियो गीतामा कर्णाली को यो पहिलो जीत हो। मुलपानी को माथिलो क्रिकेट माईदानमा भयको खेल मा टोसरे रा पहिले व्याटेंगरी को कर्णाली ले निर्धारित 20 ओवर्मा साथ विकेट गुमाईर एक से 20 रन बनाये को थियो। कप्तान रविंद्र साही ले 36 रन जोडे प्रकास जैसी ले 25 रन बनाये राज सहाले पंद्र तथा विपिन रावर ले एक हारा रन बनाये। खुंद यादबले थिन विकेट लिए फिर्दोस खानले दुई तथा कमल खत्री तथा सिद्धांत लोहोनी ले समान एक एक विकेट लिए। दोस्त्रों खेल मा प्रदेश दुई ले गंड़की प्रदेश लाए दुई विकेट ले पराजित गरे को सा तस जीते रा बैटेंग गरे को गंड़की ले पूरे ओवर खेले रा साथ विकेट को छेती मा एक से सोर रन बनाये को थियो अरजुन कुमा ले एक चालिस रन जोडे भने मोहमत आदिल आलाम ले दुई विकेट लिए प्रदेश तुई ले अठार ओबर एक विकेट गुमाईर जित हात पारे। हार्शी मंसारी ले सर्वादिक 26 रन बनाये प्रदेश दुई को पने जारी प्रतियोगीता मा यो पहिलो जित हो। ही जो गंड़की प्रदेश संग पराजय बहरे को थियो। हार्शी मंसारी ले अठार जित हो। हार्शी मंसारी ले रन बनाये जो फ्रतियोगीत प्रतियोगीता मा यो जो जो जित हो। बल्यो टिम एपीएफ इरुदा पुनार गमन जित निकालेको आर्मीले पहिलो सेट पत्सीस अठारा ले गुमायेको थियो, तर तेसपशीका तीन सेट मा आर्मीले सम्हालीयेको प्रदर्शन गर्यो, दोस्रो सेट पत्सीस उन्नाइस ले आफनो पक्षेमा पारेको आर्मी, तेस्रो र चौटो सेट मा क्रम सा 25-25 ले विजाई रहे प्रतियो गितामा आर्मी को पहिलो जीतो, आफनो पहिलो खेल मा आर्मी निव राइमन स्पोर्स क्लाब संग पर राजित भाय को थियो, नतिजासंगे दुई खेल मा तीन अंका बनाएको आर्मी ले फाइनल प्रवेश को संभावना जीविते राखे को स, एपिएफ को भने योग पहिलो हारो, पहिलो खेल मा एपिएफ ले नेपाल पुलिस क्लाब लाई पर राजित गरे को थियो, तनहो को रिशिंग मा भाय को अल्ट्रा म्याराथन मा त्रिवुवन आर्मी क्लाब ले बर्च अश्र कायम गर का थिये, सोलुखुम्भु का 30 बरश्य सुमन खुलुंग राई, तीन घंटा 5 मिनिट 46 से केंट मा दूरी पुरा गर दे तेस्ट भाई, धांगरुम भंज्यांग बाट्र सुरु गरियेको मैराथन, रानी पोखरी, कोठ दरवार, भीर कोठ आर्शर दी हुदे, दुवंग पूजर दुवंगे, लड़ झाल बाई, बूगरुम भंज्यांगर दी हramaude झाल झाल कांथिपूर समाचार अईलेलाई स्वकियू कांथिपूर ट्रेलेवेजन हेर्दे गर्न होला नमस्ते